नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बनाएंगे 1 kg rasmalai केक और इसे तैयार करने के लिए मैंने कढ़ाई में अपने रसमलाई स्पॉन्ज को रेडी किया, जिसका मैं मेज़रमेंट करके आपको शो करूंगी। जब हम 1 kg का केक तैयार करते हैं तो एटलीस्ट हमारा स्पॉन्ज 500 ग्राम तक जाना चाहिए। फिर इसमें क्रीम आज हम कम इस्तेमाल करेंगे। क्रीम मैं यहाँ 300 से 350 ग्राम ही यूज़ करने वाली हूँ और इसमें रसमलाई जाएगा ढेर सारा, फिर इसकी सोकिंग रसमलाई से ही होगी। तो 300 ग्राम लगभग हमारा रसमलाई रखा हुआ है, उससे हम इसकी सोकिंग लगाएंगे। और मैंने काफ़ी मोटा मोटा लेयर कट किया है, क्योंकि हमारा जो homemade रसमलाई स्पॉन्ज होता है, कोई भी स्पॉन्ज, किसी भी फ्लेवर का स्पॉन्ज, वो हमारे क्लाइंट को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इसके लिए हम इसकी हमेशा मोटी सी लेयर चढ़ाते हैं। और लेस क्रीम केक होती है ये, इसमें क्रीम का हम कम यूज़ करते हैं। और अगर कहीं से कभी ऐसा ऑर्डर आए कि नहीं बच्चों को क्रीम ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा क्रीम दीजिए, तो उस दौरान हम ज़्यादा यूज़ करते हैं। पर आज की ये केक अगेन डॉक्टर साहब के लिए जा रही है, तो डेफिनेटली इसमें लेस क्रीम का ही यूज़ होगा। और ढेर सारा इसमें kesar thread गया है, ड्राई फ्रूट्स गया है, chopped dry fruits. तो यहाँ इस तरह से मैंने रसमलाई के टुकड़ों के साथ ड्राई फ्रूट्स को इस तरह फिल कर लिया और जो टॉप वाला लेयर था इसे पलट करके मैंने ले लिया इस तरह से। और जो गैप दिख रहा है उसे साथ ही साथ फिल करते जाना है कुछ इस तरह से, ताकि हमारी केक को प्रॉपर हाइट मिले। और क्रम कोटिंग लगाती जानी है, ताकि जब हम इसकी फाइनल फ्रॉस्टिंग करें तो फिर हमारी स्पॉन्ज के दाने या क्रम्स क्रीम के ऊपर नहीं दिखे। यहाँ पर अगेन इसी तरह से रसमलाई से सोकिंग कर लेना है। और यहाँ एक फ़ायदा क्या होता है, जब भी आप homemade रसमलाई बनाते हैं तो इसमें आप अपनी पसंद के मुताबिक ड्राई फ्रूट्स को दे सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ दिख दिख रहा होगा कि मार्केट वाली जो रसमलाई होती है और घर वाली जो होती है, दोनों में काफ़ी अंतर होता है। वो लोग सिर्फ डेकोरेशन के लिए कुछ पिस्ता बादाम डाल देते हैं, बाकी वो वाला टेस्ट नहीं होता है जो हम घर पे तैयार करते हैं। अगेन सेकेंड लेयर को हमने ढेर सारा chopped dry fruits और रसमलाई के साथ फीलिंग लगा लिया है और अब ये फाइनल लेयर सेट होने जा रहा है। मेरा स्पॉन्ज का लेयर थोड़ा सा टेढ़ा था जिसे मैंने सीधा कर लिया पैलेट नाइफ से और इस तरह से यहाँ इसकी क्रम कोटिंग लगा ली है। अब इसकी फाइनल सोकिंग होगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं जितना मैंने रसमलाई लिया था ये सारा मेरा सोकिंग करने में ख़त्म हो गया, यानी एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट था। और अभी ही हमारी केक लगभग 1 kg हो चुकी है। तो फाइनली जब मैं तैयार करूँगी तो आपको शो करूँगी कि देखिए हमारा जो वेट है, जितनी की हमें ऑर्डर आती है उससे हम ज़्यादा ही डिलीवर करते हैं। तो अब इसकी फाइनल फ्रॉस्टिंग लगा लेनी है कुछ इस तरह से, क्रीम से ढक लेना है इक्वली चारों तरफ से।
और जो इसकी डेकोरेशन है वो हम chopped dry fruits kesar thread के साथ लगाने वाले हैं। कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ लगाएंगे अगेन और कुछ सिल्वर फ्लैक्स रहेगा। तो मैंने सारी चीज़ों को रख लिया है। जब भी आप केक डेकोरेशन करें या केक बनाएं तो अपनी ज़रूरत की हर चीज़ों को, फीलिंग से लेके डेकोरेशन तक की सारी चीज़ों को आप एक जगह पहले एकत्रित कर लें, उसके बाद ही अपने काम को अंजाम दें। तो आज कोई चिक-चिक वाला डिज़ाइन मैं नहीं दे रही हूँ, एकदम साधारण सी डिज़ाइन है। आप समझ सकते हैं कि ये डॉक्टर साहब के लिए केक बनने जा रही है, तो ज़्यादा तामझाम वाली केक नहीं होगी, एकदम से प्लेन होगी, सोवर होगी, सिंपल होगी। तो यहाँ इस तरह से हमने पहले एक्स्ट्रा क्रीम को हटा लिया है पैलेट नाइफ से और केक बेस को क्लीन कर लिया है। और अब इसकी डेकोरेशन की बारी है। तो जो हमने ड्राई फ्रूट्स को चॉप करके रखा है वो इस तरह से लगा लेना है, पिस्ता, बादाम और केसर को। तो आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी डेकोरेशन लगा सकते हैं, बस ये आसान वाली डेकोरेशन है। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ कि मैं एकदम से सिंपल वाली डेकोरेशन करती हूँ। यहाँ इस तरह से पाइपिंग बैग में क्रीम को मैंने ले लिया। पहले मुझे लगा था कि मैं इसी तरह से कुछ डिज़ाइन दूँ, फिर मुझे लगा नहीं, एकदम सिंपल सा देना है। तो फिर पैलेट नाइफ से मैंने इसी चीज़ को ऊपर की तरफ खींच लिया और एक सीधा साधा सा सिंपल सा डिज़ाइन हमारा तैयार हो जाएगा। तो यहाँ इस तरह पैलेट नाइफ को क्लीन कर लेना है और इसे ऊपर की तरह खींचते जाना है। ये काम हम लोग स्पून से भी कर सकते हैं। तो यहाँ ये देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से निकल के आएगा और एकदम सिंपल वाली डेकोरेशन बन करके हमारी तैयार है। सिंपल वाली डेकोरेशन है ये, जो कोई भी आसानी से कर सकता है और ये देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। मुझे तो अच्छा लगा दोस्तों, आप अपना कमेंट ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये वाली डिज़ाइन कैसी लगी। और जो बचा वाला पार्ट है उसमें हम रोज़ पेटल लगाएंगे, ड्राई फ्रूट्स लगाएंगे, सिल्वर फ्लैक्स लगाएंगे, जिससे हमारे केक थोड़ी सी खूबसूरत लगेगी। और शाइनी इफेक्ट देने के लिए हमेशा की तरह आज फिर से हम लोग सिल्वर स्प्रे का यूज़ करेंगे। तो मेरी केक बन करके तैयार है दोस्तों, और ये लगभग 1200 ग्राम केक हमारी बन करके रेडी हो गई। अब जो हमारा कैलीग्राफी है वो इस क्रीम से मैं कर रही हूँ। तो यहाँ इस तरह से जिनका बर्थडे था उनका नाम मैंने इसी कलर वाली क्रीम से लिख दिया। आप चाहें तो इसमें जेल का यूज़ कर सकते हैं, चॉकलेट गनाश का यूज़ कर सकते हैं नाम लिखने के लिए। तो आज की ये केक बन करके रेडी है। कैसी लगी दोस्तों आज की ये वीडियो, प्लीज़ कमेंट करना ना भूलिएगा। बने रहिए मेरे चैनल में, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह की सिंपल केक डेकोरेशन के लिए बने रहिए मेरे चैनल में। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।